दोस्तों, Poco Company अपनी M-Series में M6 Pro के बाद अब ले आई है Poco M6 5G, जिसके आज की इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं Unboxing, ये बहुती सस्त्री रेंज में आने वाला एक 5G स्मार्टफॉन जो कि आपको ऑनलाइन इस्टोर पर साड़े 9000 रुपे का मिल जाएगा Republic Day Sale के अंदर दोस्तों, आप इसे Flip Card से Purchase कर सकते हैं, Box Packing बिल्कुल वैसे ही, Yellow Color की Black Font में Model Name को Mention किया गया है, Made in India भी यहाँ पर लिखा है, Poco की Branding, Backside में Highlight Features को Mention किया गया है, जिनके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे, नीचे Made in India, 4GB, 128GB Variant, यानि के हमारे पास ये Base Variant है, और Blue Color मे साइड, और इसके बाद एक छोड़ा सा Box जिसके Backside में सिमिजेक्टर पे नंदर Quick Start Guide, User Manual, Cover आपको इसके साथ अलग से Purchase करना पड़ेगा, आजकल Redmi और Poco Company अपने Low Budget Segment में, बस 10W का ही Charger Adapter को Provide कर रहे है, फॉन तो सपोर्ट करेगा 18W तक, लेकिन दे रही है, कमपनी Only 10W क रही नॉर्मल सा Charger जो की मुबैल को चार्ज करने में काफी ज़्यादा टाइम लेगा, वहीं पर जो USB केबिल है, वो Type A to Type C मिल जाती है, लेंद और Quality वी Average मिलती है, बस यही सब कुछ मिलता है, बॉक्स में आ जाते हैं, डेरेट स्मार्ट फॉन के और, तो इससे रैपर से करते हैं आजजाद, और इसमें आपको मिलेगी, ड्रॉप नॉज डिस्पले, दोस्तों, आजकल तो सभी स्मार्ट फॉन में लगबग पंच ओल डिस्पले ही मिलती है, लेकिन Pogo Company यहाँ पर दे रही है, ड्रॉप नॉज डिस्पले और, प्री अप्लाइड स्क्रेच गार स्मार्ट फॉन पर नहीं दिया है, और इस मोबाइल का जो बैक पैनल है, वो काफी स्टाइलिस फिनिसिंग के साथ आता है, दोस्तों, जिस पर लाइट का रिफ्लेक्शन आपको बहुती कमाल का देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, बहुती बढ़िया मेगाविक्सल का एक सपोर्टर AI Lens Camera with LED Flashlight दिया गया है, बगल में पोको की ब्रांडिंग की गई है, फ्रेंट में ओनली 5 मेगाविक्सल का ही सेल्फी कैमरा इस फॉन में दिया गया है, मोबाइल के कॉनर चारों तरफ से हैं राउंडेट, साइड में विलकुल फ्लेड, रा प्राइमरी कार तेनों एक साथ इस फॉन पर आप एक साथ यूज़ कर सकते हैं, मोबाइल की वाटब में प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर दिया गया है, मोबाइल को हमने भूट कर लिया है, सबसे पहले तो इसकी ब्राइटनेस, अल्रेडी फुल हैं 100% इ उस टाइम थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, इसके अलावा जो मोबाइल के एज और बैजल हैं, कौनार ओपर से पतले हैं, नीचे चिन ज्यादा मिलती है, और बात करें इसके डिस्पले की तो काफी बड़ी डिस्पले मिल जाती है, 6.74 इंच की, वो भी HD प्लस डिस्प MPI की मिलती है, साथ ही Corning Gorilla Glass 3 का पड़क्शन भी फॉन में दिया गया है, अब यूजर इंटरफेस स्क्रॉल अप करते ही, सारे के सारे फॉन में मौजूद एफ्लिकेशन यहाँ पर आपको दीख जाएंगी, प्री इंस्टॉल एफ्लिकेशन फालतु के गैम काफी सारे मिल जाएंगे यहाँ पर, हाला कि इनको आप अनिस्टॉल भी कर सकते हैं, और करना भी चाहिए दोस्तों नहीं तो यह बार बार आपको नोटिफिकेशन भेज के तंग करेंगे, और बैक ग्राउंड में खुद बखुद यह रन करेंगे, इसकी अलावा 168 mm इसकी हाइट है, 78 mm की वेट, 8.1 mm की इसकी थिकनेस है, और 192 ग्राम इसका वेट, स्प्लैस प्रूफ है, स्मार्ट फॉन हलका फुल का पानी, मुबाइल का कुछ नहीं बिगारने वाला, चलिए दोस्तों अब इसकी जो सेटिंगे से उपन किया जाए, सेटिंग का इंटरफेस बिलकुल रेड का ही सब ब्रांड है ये, और अबाउट फोन सेक्षन दिया गया है, सबसे उपर इसे उपन करें, MIUI वर्जन 14.0.4 बगल में स्टोरेज देखिए, 128GB का, इसकी अलावा Android 13 मिलेगा आपको इसमें, डिटेल में चलते हैं, 4GB RAM प्लस, 2GB Virtual RAM, 2.2 GHz का उक्टक और प्रोसेसर, MediaT Demensity 6100 प्लस का चिप सेट आपको इसमें दिया गया है, जो बेस्ट है 6NM के फैबरिकेशन पर, Mali G57 के ग्राफिक आपको इसमें मिल जाते हैं, 4GB जो RAM है, उसका टाइप है, LPDDR4X, इस टोरेज का टाइप है, UFS 2.2, एक्पेंडेबल मेमरी 1TB तक आप स्पॉन में बढ़ा स भी बढ़िया मिल जाती है, वो भी 10X तक की, तो 10 गुना तक इसकी कैमरा से आप जूम भी कर सकते हो, वीडियो मोड में आप इससे सूट कर पाओगे, 1080p में 30fps, और 720p में 30fps, बाकी दोस्तों 60fps का, 4K का, 2K का कोई होपसर नहीं मिलेगा, टाइम लेप्स मिल जाता है, वीड सेलफी कैमरा, ओनली 5 मेगविक्सल का है, ज्यादा कोई खास नहीं लगा, नॉर्मल सेलफी कैमरा मिलता है, दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, कैमरा के लेटी ठीक ठाग मिल जाती है, लेकिन कम से कम 8 मेगविक्सल का कैमरा देना जिये था आज की टेट में कमपनी को तो फ्रेंड्स, ओवराल देखा जाए, तो अगर यह स्मार्टफॉन 9,000 रुपे से नीचे आपको मिलता है, तो मैं कहूंगा एक बड़िया डील है, ठीक ठाग स्मार्टफॉन है, लेकिन 10,000 रुपे से उपर इस पर खर्च करने की कोई जुरत नहीं दोस्तों, क्योंकि य यह चिप सेट को दे रहे हैं, बाकी दोस्तों, अगर आपको 11,000 रुपे की रेंज में 5G स्मार्टफॉन खरीदना है, वो तो अब तो इसको स्क्रीप कर दीजे दोस्तों, क्योंकि 11,000 रुपे की रेंज में इससे कई गुना बेटर स्मार्टफॉन 120 हर्ट के रिफ्रेस्ट रेट के साथ आज के डेट में आपको मिल जाएंगे, वो भी फूल एजडी प्लस डिस्प्ले के साथ 33 वोर्ट का पास सर्जर भी मिलेगा दोस्तों,